स्वास्त केल एंव यूगाकारेकरम मंत्री अनिल विज गाउन ननियोला में राज़किये अरवेधिक औश धाले वा प्रात्मिक स्वास्त केंद्र का शिलानयास किया रात्मिक स्वास्त केंद्र का निर्मान 2.72 करोड रुपे की लागत से किया जाएगा जिससे ननियोला के आसपास की गाउं के लोगों को बहतर स्वास्त सेवाए उपलब्द होंगी इस मौके पर स्वास्त मंत्री ने कहा कि परदेश सरकार परदेश में आयरुवेदा को बढ़ावा दे रही है विज ने कहा कि परदेश की सभी पी-एच-सी में एक-एक डॉक्टर आयरुवेदी का देने जा रहे हैं ताकि लोगों को जादे से जादा फैदा मिल सके अमबाला से आजार टीवी नियूस के लिए कृष्ण बाली की रिपोर्ट परदेश सरकार परदेश में आयरुवेदा को बहुत बढ़ावा देना चाती है पूरा नेटवर्क हम आयरुवेदीक डिस्पेंसरियों का बनाना चाते है झाला चाते है